कल मैंने आप लोग को एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि patna metro में जो है एक नई भर्ती यहाँ पे निकल के आई हुई है और लगभग जो है 16 अलग अलग तरीके का जो पोस्ट है उस पर आप लोग का जो बहाली है वो यहाँ पे निकल के आया हुआ था। अगर आप लोग जो है इस वैकेंसी में Online Apply करना चाहते हैं तो आज मैं आप लोग को जानकारी देने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग को जो ऑनलाइन फॉर्म है वहां पे भरना है, कहां पे क्या डिटेल आप लोग को फिल करना है, सारा कुछ मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूं। तो आप जो वीडियो को पूरा जरूर देखेगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, मैंने जो वेबसाइट है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा है और यहाँ पे जो है आप लोग पीडीएफ पे क्लिक कीजिएगा तो जिस भी पोस्ट के लिए आप डिटेल देखना चाहते हैं उसका जो डिटेल है वो आप लोग को कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और पोस्ट के बारे में पूरा जानकारी क्वालिफिकेशन के साथ जो है हर एक चीज आप लोग को यहाँ पे देखने को जो है मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो आप लोग को जो है यहाँ पे पीडीएफ चेक कर लेना है और किस पद के लिए आप यहाँ पे एलिजिबल हैं उस पद के लिए ही आप यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। तो अपना जो पोस्ट है उसको मन में यहाँ पे रख लीजिएगा कि हम जो है इस पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोग को ये देख लेना है। अगर आप लोग को जो है इसके बारे में डिटेल में जानना है तो मैंने जो है पहले से वीडियो बना रखा है, आप एक बार जाकर वीडियो देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन का फुल डिटेल में जो है वीडियो बना रखा है कि क्या आप लोग का क्वालिफिकेशन रहने वाला है, सिलेक्शन किस प्रकार से होने वाला है, हर एक चीज जो है मैंने बता रखा है। तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा, अभी आप लोग को थंबनेल दिख रहा होगा। अब बात करते हैं कि आप लोग को जो है किसी भी पद के लिए अप्लाई करना है तो अप्लाई कहाँ से होगा। तो अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या है, आपको जो है इस वेबसाइट पे आना होगा। इसका जो लिंक है वो कहाँ मिलेगा, तो उसके लिए आपको करना क्या है, तो आपको जो है सीधे अपने गूगल में जाना है और आपको वहाँ पे लिखना है YTDC। यहाँ पे जो लिखा हुआ देख रहे हैं सेम आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पर चले आना है। फिर आप लोग को नीचे आना है, लेटेस्ट अपडेट, सरकारी योजना, लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिलता है। लेटेस्ट जॉब में थोड़ा सा नीचे चेक कीजिएगा तो patna metro vacancy यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, फोन में भी कीजिएगा फिर भी आप लोग को सर्च का जो ऑप्शन है वहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आप जो है पटना लिखकर जो है कुछ इस तरीके से यहाँ पे सर्च कीजिएगा या फिर patna metro लिखकर सर्च कीजिएगा तो आप लोग को पोस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसको आप लोग वहाँ पे ओपन कर लेना है। मैंने जो है पूरा जानकारी जो है इस पोस्ट में यहाँ पे दे रखा है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। हर एक चीज आप लोग का डिटेल में यहाँ पे बताया गया है। आप सबसे नीचे आइएगा तो यहाँ पे जो है आप लोग को इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन मिलता है। फॉर Online Apply का लिंक है, क्लिक पे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले अप्लाई करने के लिए एक अकाउंट जो है आप लोग को यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे रजिस्टर हेयर का ऑप्शन है, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा, कुछ इस तरीके से आएगा। सबसे पहले अपना जो फुल नेम है वो फुल नेम डालना है, फिर यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। गेट ओटीपी पे आप क्लिक कीजिएगा, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालकर आपको वहाँ पे वेरीफाई करना है। फिर यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड आप लोग को वहाँ पे जो है सबसे पहले आप लोग को एक कैपिटल लेटर में लिखना है, फिर स्मॉल लेटर में आप लोग को लिखना है, फिर हैच या फिर स्टार कुछ भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं और उसके बाद जो है आप नंबर कुछ यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो इस तरीके से जो पासवर्ड है वो आप लोग को यहाँ पे क्रिएट करना है। दोबारा आप कंफर्म करना है पासवर्ड, क्रिएट अकाउंट पे आप क्लिक कीजिएगा, आप लोग का जो अकाउंट है वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। फिर यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन है, साइन इन पे क्लिक करके अपना जो अकाउंट है उसको आप लोग वहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे जो अकाउंट क्रिएट करता हूँ उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पे लॉगिन कीजिएगा कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा।
अब यहाँ पे देख पाओगे no any application found, click here to apply का ऑप्शन है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग का आ जाएगा। यहाँ पे देख पाओगे आप लोग का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वहाँ पे ओपन हो चुका है और यहाँ पे सबसे पहले रिक्रूटमेंट टाइप आप लोग को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट रिक्रूटमेंट टाइप पे आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप लोग का डिप्टेशन है और एक जो कॉन्ट्रेक्चुअल है। तो आप यहाँ पे जो अगर कॉन्ट्रेक्चुअल वाले पे अप्लाई कीजिएगा तो यहाँ पे आप जो जिसके लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं, मान लीजिए मैं यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस यहाँ पे अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ पे हम जो इसको टिक करेंगे। फिर यहाँ पे पोस्ट अप्लाई फॉर, यानी कि आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं वो अपना पोस्ट यहाँ पे जो है आप सेलेक्ट कीजिएगा। मान लीजिए मैं यहाँ पे ऑफिस असिस्टेंट यहाँ पे जो सेलेक्ट करता हूँ, फिर यहाँ पे आप देख पाओगे वो आप लोग यहाँ पे नहीं मांगा जा रहा है, नोट रिक्वायर्ड यहाँ पे आ चुका है। लेकिन वहीं अगर आप जो यहाँ पे डिप्टेशन वाला सेलेक्ट करते हैं तो ऐसे में आप लोग का जो पेरेंट डिपार्टमेंट है, यानी कि अभी आप जहाँ पे भी काम कर रहे हैं वो उसका आप लोग का जो डिपार्टमेंट है वो आप लोग यहाँ पे बताना होगा। तो सबसे पहले जो है आप लोग को इस तरीके से यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे फादर्स नेम आप लोग को लिखना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो है डेट ऑफ बर्थ अपना यहाँ पे सेलेक्ट करना है। इस कैलेंडर पे आप टिक कीजिएगा, यहाँ पे आप जो सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं। और यहाँ पे जो है अपना ईमेल आईडी डालना है, वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कीजिएगा, आपका ईमेल जो है यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। फिर यहाँ पे जो एक मोबाइल नंबर रहेगा, ये जो है ऑटोमेटिक आ जाएगा। फिर यहाँ पे जो है नीचे आप लोग का आधार नंबर का ऑप्शन है, तो यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है, जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल जो भी रहेंगे वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। नेशनलिटी यहाँ पे इंडियन रहने देना है, कैटेगरी अपना यहाँ पे सेलेक्ट करना है, आप जनरल से हैं, ओबीसी ईबीसी जो भी आप लोग का रहेगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर पर्सन विद डिसेबिलिटी, अगर आप डिसेबल वाले हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे नो कर दीजिएगा। फिर यहाँ पे जो है आप लोग को बताना है कि क्या आपका जो है कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग यहाँ पे चल रहा है, अगर चल रहा है तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। फिर यहाँ पे एड्रेस डिटेल आप लोग को यहाँ पे डालना है। सबसे पहले कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस आप लोग को लिखना है, जिस तरीके से आप विलेज पोस्ट डिस्ट्रिक्ट इस तरीके से लिखते हैं सेम उस तरीके से आप लोग को लिखना है। अपना स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे अपना पिन कोड डालना है। और सेम अगर आप लोग का परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे जो परमानेंट एड्रेस है उसको यहाँ पे डालिएगा। फिर आप लोग नीचे आइएगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। पहले जो है टेंथ का आप लोग को डिटेल डालना होगा, फिर यहाँ पे जो ट्वेल्थ है ट्वेल्थ का डिटेल आप लोग को डालना है। अगर डिप्लोमा है तो डिप्लोमा का डिटेल डाल सकते हैं। जो भी आप लोग का डिटेल है वो आप लोग यहाँ पे डालना होगा, जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे डालना होगा। सब में जो है आप लोग का प्रोसेस सेम रहने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे बोर्ड आप लोग को यहाँ पे सेलेक्ट डालना होगा, फिर यहाँ पे जो है आप लोग को सब्जेक्ट यहाँ पे बताना है, फिर पासिंग ईयर कब आप यहाँ पे जो है टेंथ पास किए हैं वो आप लोग को यहाँ पे बताना होगा। तो जब आप यहाँ पे टेंथ पास किए हैं वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। फिर परसेंटेज कितना आया हुआ था वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। और अपलोड सर्टिफिकेट का ऑप्शन है, चूज फाइल पे क्लिक करके आप लोग को जो सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पे अपलोड करना होगा। फिर नीचे आइएगा तो यहाँ पे प्रोफेशनल एक्सपीरियंस आप लोग को मांगा जा रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ का आप लोग को ध्यान रखना है कि इसमें जितना भी आप लोग का पोस्ट है सभी पद के लिए जो है आप लोगों को कुछ ना कुछ यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। अगर आप जो है यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे में आप लोग का जो एक्सपीरियंस वाला यहाँ पे सेक्शन है इसको भरना आप लोग का जरूरी है। अगर आप लोग के पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाइएगा, तो इस बात का भी आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। फिर आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का अपलोड फोटो का ऑप्शन है, चूज फाइल पे क्लिक करके आप लोग जो फोटो है उसको यहाँ पे अपलोड कीजिएगा।
अपलोड सिग्नेचर का ऑप्शन है, यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके आप लोग को जो सिग्नेचर है उसको यहाँ पे अपलोड करना है, इसको आपको यहाँ पे टिक करना है और प्रीव्यू पे आपको क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आप लोग का जो यहाँ पे डिटेल है वहाँ पे शो कर देगा। एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपका सारा डिटेल सही है या फिर नहीं है। अगर सारा डिटेल सही रहता है तो आप लोग यहाँ पे सेव पे क्लिक करके आप लोग को फाइनल सबमिट कर देना है। तो इस तरीके से जो फॉर्म है वो आप लोग यहाँ पे फिल करना है। मैंने आप लोग को स्टेप बाय स्टेप दिखा दिया है। अगर आप patna metro का फॉर्म भरना चाहते हैं तो इसी तरीके से आप जो आवेदन है वहाँ पे कर पाइएगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।